गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी मैम राधिका सोनी और मेरे ऑनलाइन क्लास में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके पाठ्य भारती हिंदी पाठमाला के फुहार से, है ना, पार्ट दो पढ़ेंगे, जिसका नाम है आपका Swarthi Danav. क्या नाम है बच्चों? Swarthi Danav. बच्चों, मैंने अपने पहले वीडियो में इस पार्ट को, है ना, ये जो कहानी है इसे आप लोग को पूरा समझाया था, समझाया था ना कि देखो पहले चित्र में हमको कौन दिखाई दे रहा है? दानव। कौन दिखाई दे रहा है बच्चों? दानव। और ये दानव कैसा था, है ना, ये बड़ा ही निर्दयी था। कैसा दानव था? निर्दयी था। इसने क्या किया? अपने बगीचे में बच्चों को खेलने से मना कर दिया और वहाँ क्या लिखवा दिया? प्रवेश निषेध, है ना। और वहाँ क्या किया वो किले में, है ना, किले में चारों तरफ मतलब उसने दीवार उठवा दी, जिससे क्या हुआ कि बच्चे फिर बाग में नहीं जा सकते थे। और मैंने आप लोग को ये पूरी कहानी बताई थी, बताई थी ना। आज हम इसी पार्ट के, आज के वीडियो में हम इसके प्रश्न और उत्तर क्या पढ़ेंगे बच्चों? प्रश्न और उत्तर। और मैं इसके उत्तर भी आप लोग को बताऊंगी और लिखाऊंगी भी, जिसे आप लोग को अपनी कॉपी में नोट करना है, ठीक है। तो चलिए बच्चों, हम शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। देखिए यहाँ पर से हमारा शब्द और अर्थ क्या है बच्चों? शब्द और अर्थ। सबसे पहले तो हमें ये कहानी से क्या शिक्षा मिलती है कि इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि सद्गुणों से युक्त मनुष्य का आदर ही पात्र बनता है। मतलब हमारे अच्छे कर्म ही, हमारा अच्छा व्यवहार ही हमें सद्गुणों और अच्छे लोगों के पास लेकर के जाता है, ठीक है। फिर शब्द और अर्थ है बच्चों, देखो यहाँ पर दिया है मुग्ध होना। मुग्ध मतलब होता है मोहित होना, है ना। फिर है यहाँ पर नैनाभिराम। नैनाभिराम मतलब आँखों के लिए सुंदर और प्रिय दर्शन। वैसे ही यहाँ पर बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं जिनके अर्थ भी यहीं पर दिए हुए हैं। जो हमारे कहानी में हम जो अभी पढ़ाई किए हैं इसमें दानव है ना, Swarthi Danav, इसमें क्या है, ये जो सारे शब्द यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी शब्द इसमें आए थे इस कहानी में, है ना। जैसे स्वार्थी, तो स्वार्थी का मतलब होता है खुदगर्ज, कठोर मीन्स होता है कसकर, कर्कश या निष्ठुर, है ना। अद्भुत का अनोखा, कृत्यों मतलब करने योग्य या किए गए काम, है ना बेटा। वैसे ही सभी प्रश्नों के यहाँ पे सभी शब्दों के अर्थ यहाँ दिए हुए हैं, इसे आपको अपनी कॉपी में नहीं करना है, ठीक है। इसको यहीं रहने दीजिए, इसको हमको यहीं से पढ़ाई करनी है। पर आगे चलिए देखते हैं प्रश्न दूसरा हमारा क्या कहता है। देखिए यहाँ भी मौखिक है, है ना, इसे हमको शुद्ध उच्चारण करना है। क्या दिया है? सप्तालु। वहाँ पर कितने पेड़ थे? सप्तालु के बारह पेड़ थे, है ना। वैसे ही ऋतु, निश्चय, स्वार्थी, वैसे बहुत सारे यहाँ पर शब्द दिए जिसे हमें शुद्ध उच्चारण करके पढ़ना है, ठीक है बच्चों। फिर चलिए हम आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पर देखिए सोच कर बताइए, प्रश्न दूसरा दिया है। प्रश्न क कहता है क्या बच्चे दानव से डर गए थे? तो हम उत्तर आएगा हाँ, बच्चे दानव से डर गए थे।
फिर देखिए यहाँ पर ख दिया हुआ है, यदि आप दानव के स्थान पर होते तो क्या करते? तो बच्चों, यदि हम दानव के स्थान पर होते तो हम बच्चों को बाग में खेलने देते। फिर तीसरा प्रश्न है हमारा, व्यक्ति समाज से अलग थलग कब हो जाता है? तो बच्चों, व्यक्ति समाज से अलग थलग तब हो जाता है, वो अपने व्यवहार से होता है। अगर हम अच्छे व्यवहार करेंगे तो लोग हमारी प्रशंसा करेंगे, हमारे साथ रहेंगे, और हम लोगों के साथ बुरा व्यवहार करेंगे तो समाज या लोग हमें क्या करेंगे, हमें निकाल देंगे। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ से है हमारा लिखित, है ना। इसको देखिए क्या कहता है, कौशल, पठन, लेखन, व्याकरण, शब्दावली और लिखावट, सबको हमें ध्यान में रखना है, व्याकरण को भी और उसकी शब्दावली को भी और उसकी लिखावट को। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पहला क्या कहता है हमारा, दिए गए शब्दों के उचित समानार्थी शब्द में राइट का निशान लगाइए, है ना। तो पहला दिया है पक्षी, तो पक्षी को और क्या क्या कहते हैं बच्चों, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, पर जो सही है पक्षी को जो जो बोलते हैं उसी पे हमें निशान लगाना है और जो नहीं बोलते उसको छोड़ देना है। तो पक्षी को क्या कहते हैं, खग और विहग। खग मीन्स भी पक्षी होता है और विहग मीन्स भी पक्षी ही होता है। मगर यहाँ पर देखो पशु दिया है, पशु मान तो जानवर होता है, तो हमें किसमें राइट का निशान लगाना है, खग और विहग में। वैसे ही यहाँ हवा दिया है, तो हवा को क्या कहते हैं, समीर और वायु। फिर दिया है वृक्ष, तो वृक्ष को क्या कहते हैं बच्चों, पेड़ और तरु, शूल मतलब कांटा होता है। फिर यहाँ पर दिया है सम्राट, सम्राट का मतलब होता है नृप या नरेश, सम्राटी मीन्स रानी होती है। ठीक है, फिर यहाँ पर दिया है बगीचा, बगीचा को क्या कहते हैं, वाटिका और बाग। नूतन मीन्स होता है नया। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा प्रश्न दूसरा है, एक वचन, एक वचन में क्या आएगा, देखो यहाँ उदाहरण दिया है कुत्ता और नदी, और बहुवचन में यही शब्द क्या हो जाएंगे, कुत्ते, एक मात्रा लग जाएगा, और नदियाँ, है ना बच्चों। तो यहाँ वैसे ही हमारे प्रश्न दिए हुए हैं, देखिए आपके पुस्तक में, है ना। पहला दिया है गलीचा, है ना, तो इसमें जो सही है उसमें हमको क्या करना है, राइट का निशान लगाना है। तो यहाँ देखो यहाँ पर दिए हैं गलीचे और यहाँ गलीचे, तो इसमें अंतर क्या है, देखो च में अंक की बिंदी लगी हुई है तो ये क्या हो गया, बहुवचन हो गया, है ना। तो राइट का निशान किस में आएगा, जिसमें अंक की बिंदी है। वैसे ही यहाँ चिड़िया है तो चिड़िया का क्या हो जाएगा बहुवचन, चिड़ियाएं। पंक्ति का पंक्तियाँ। मगर यहाँ पर देखिए मात्रा में गलती है, इसमें बड़ा ई का मात्रा लगा है और यहाँ पर पंक्तियों में छोटा ई का मात्रा लगा है।
हम बस बच्चों, हमें इन्हीं छोटी छोटी बातों को ध्यान में रख करके इसे बहुवचन में, एक वचन को क्या करना है, बहुवचन में बदलना है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हमारा प्रश्न तीसरा। देखिए प्रश्न तीसरा क्या कह रहा है, किसी प्राणी, वस्तु, स्थान एवं भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। और संज्ञा के कितने भेद होते हैं बच्चों? तीन भेद। पहला होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और तीसरा भाववाचक संज्ञा। तो भाववाचक, व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं बच्चों? जिससे हमें नाम का बोध होता है, जैसे राम, सीता आदि। और वैसे ही जातिवाचक संज्ञा जिससे जाति का बोध होता है, जैसे लड़की, लड़का, है ना। इसे हमको पता चल रहा है ना कि ये लड़की है कि लड़का है, ठीक। वैसे ही भाववाचक संज्ञा जिससे हमें भाव का बोध होता है, इसमें खुशी है, दोस्ती है, है ना, प्रसन्नता आता है, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर हमको दिया हुआ, देखिए इसके उत्तर यहीं पर दिए हुए हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पर जो लिखाई दिखाई दे रहा है आप लोग को, यहाँ लिखा हुआ, इसी को हमें छांट करके यहाँ पर भरना है। तो पहला देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा है ना। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में मैंने क्या बताया है, जिसे नाम का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो इसमें देखिए, इसमें दिया हुआ है, पहला है ये वसंत है, शरद है, अंजलि, इसे नाम का बोध हो रहा है ना। तो ये क्या हो गया बच्चों, हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई। और दूसरा है हमारा जातिवाचक। <clears throat> जातिवाचक में क्या आएगा बच्चों, देखिए दानव, पेड़ और बच्चे, ये हमें बोध करा रहे हैं कि ये क्या है, है ना। फिर आया भाववाचक, तो भाववाचक में है हमारा सुंदरता, प्रसन्नता, मित्रता। तो बन गया ना हमारा व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। बस बच्चों ऐसे ही आप लोग को भी बनानी है, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, आते हैं हम प्रश्न चौथे पे, ठीक है। प्रश्न चौथा क्या कहता है, संकेत गद्यांश को पाठ में ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उचित विकल्प राइट का निशान लगाइए, है ना। तो ये बसंत का आगमन हुआ सारा देश वाला, देखिए हमारे यहाँ दिया हुआ है, पेज नंबर आठ में हम लोग पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना। अब इसको देखिए, क दानव कैसा था, दयालु था, परोपकारी था कि स्वार्थी था? कैसा था बच्चों? वो स्वार्थी था। तो राइट का निशान किस में आएगा? स्वार्थी में, ठीक है। फिर है हमारा ख, बाघ पर किसकी मेहरबानी थी? तो बच्चों की, बर्फ के कुहरे की या दानव की? किसकी मेहरबानी थी बच्चों? बर्फ के कुहरे की। तो राइट का निशान किस में आएगा? बर्फ के कुहरे में। फिर देखिए, प्रतिदिन ओले बरसने से क्या हुआ? दानव डर गया, चिड़िया चहकने लगी या किले की छत टूटने लगी? तो आप लोग को हमने पढ़ा है कहानी में क्या हुआ, किले की छत टूटने लगी। तो राइट का निशान किस में आएगा? किले की छत टूटने लगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर से दिया है अति लघुत्तरीय प्रश्न, है ना।
क्या दिया है बच्चों? अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न पहला क्या कहता है? दानव, है ना। यहाँ पर मैं बना करके लाई हूँ आपका। क्या कह रहा है पहला प्रश्न हमारा? दानव किस मित्र के साथ कितने समय तक रहा, है ना। प्रश्न हमारा पूछ रहा है दानव कितने समय तक हमें मित्र के साथ रहा। तो देखिए मैंने इसके उत्तर आपकी कॉपी में बना के रखे हैं, आप लोग को भी बस ऐसी ही कॉपी बनानी है, है ना। तो यहाँ पर से देखिए, दानव सुदूर देश में रहने वाले अपने मित्र के साथ सात वर्षों तक रहा। कितने वर्षों तक? सात वर्षों तक रहा। उसके बाद है बच्चों हमारा अगला प्रश्न है, नन्हे बच्चे ने दानव पर कैसे प्यार दिखाया? तो देखिए यहाँ पर है, नन्हे बच्चे ने अपने दोनों हाथ दानव के गले में डालकर और उसे चूमकर अपना प्यार दिखाया। ठीक है, फिर आता है हमारा लघुत्तरी प्रश्न, है ना। तो प्रश्न का क्या कहता है? दानव ने प्रवेश निषेध की सूचना कहाँ और क्यों लगवाई, है ना। लगवाई थी ना, कहानी में पढ़े थे। तो देखिए, दानव ने प्रवेश निषेध की सूचना अपने बाग के द्वार पर लगवाई ताकि कोई भी बाग के अंदर ना आ सके। उसने बोला था ना कि मेरी अनुमति के बगैर कोई भी बाग में नहीं आएगा। अब देखिए प्रश्न ख है, बच्चों के खेलने से बाग में क्या परिवर्तन हुआ? तो देखिए यहाँ पर है, बच्चों के खेलने से बाग में चारों ओर हरियाली छा गई, पेड़ों पर पक्षी चहचहाने लगे, सप्तालू के पेड़ गुलाबी कलियों से खिल गए और सुंदर फूल खिल गए। कहाँ खिल गए बच्चों? बाग में, है ना। बच्चों के फिर से खेलने से बाग में क्या हो गए? फिर से सुंदर गुलाबी फूल खिल गए। अब देखिए अगला प्रश्न है हमारा, आदर का पात्र बनने के लिए हमें किन किन गुणों को अपनाने की आवश्यकता होती है? किन किन गुणों को अपनाने की आवश्यकता होती है? तो देखते हैं चलिए, है ना। आदर का पात्र बनने के लिए हमें सद्गुणों को अपनाना चाहिए, दूसरों को प्यार दुलार देना चाहिए, कभी भी किसी से घृणा या भेदभाव की भावना नहीं रखनी चाहिए। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अब देखिए हमारा इसके बाद आता है निबंधात्मक प्रश्न। निबंधात्मक प्रश्न में पहला क्या कह रहा है? दानव के बगीचे में शीतकाल क्यों बना हुआ था? दानव के बगीचे में शीतकाल क्यों बना हुआ था? ये हमारा निबंधात्मक प्रश्न है और ये थोड़ा सा बड़ा होता है, है ना। तो मैं इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग को बताऊंगी जिससे आप लोग को याद हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए देखते हैं।
उत्तर है हमारा, दानव बहुत स्वार्थी था। उसने बाग में बच्चों के खेलने पर रोक लगा दिया था। इस कारण मौसम भी उससे इस व्यवहार से दुखी था और इसी कारण वह उसके बगीचे में नहीं आया था। इस कारण दानव के बगीचे में शीतकाल बना हुआ था। कौन नहीं आया बच्चों? बसंत ऋतु उसके बगीचे में नहीं आई, है ना? इसलिए क्या हो गया, वो कोहरे में उसका बगीचा जो था वो ढक गया। अब देखिए आखिरी प्रश्न है हमारा, दानव के हृदय का परिवर्तन कैसे हुआ, है ना? दानव का हृदय परिवर्तन कैसे हुआ? तो देखते हैं, दानव ने एक दिन चिड़िया की चहकने की आवाज़ सुनी, उसे बहुत मधुर लगा। उसने देखा मौसम सुहाना हो गया है, मंद मंद हवा भी बह रही है, बच्चे बाग में खेल रहे हैं। अब दानव को सारा किस्सा समझ में आ गया और उसका हृदय परिवर्तन हो गया। बच्चों, दानव को भी पछतावा होने लगा कि मैंने ये क्या किया। जब उसने देखा कि वो छोटा सा जो थे छेद था ना किले में, उसमें से क्या हो गए, बच्चे अंदर आ गए और आ करके फिर से उनके बाग में खेलने लगे और बच्चों के खेलने से फिर से चिड़िया चहचहाने लगी और सब सब तरफ मौसम ने फिर से अंगड़ाई ली, मधुर मधुर वहाँ संगीत बजने लगा, हवा बहने लगी और बच्चे बाग में फिर से खेलने लगे। और इसे देख करके दानव को अपने किए पर बहुत पछतावा हुआ और उसका हृदय परिवर्तित हो गया। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ से हमारा है, आओ अब कुछ बात करें, है ना। तो संसार में अनेक प्रकार के जीव होते हैं, होते हैं ना हमारे आसपास बहुत सारे लोग, है ना। जैसे और सब अलग, सबका व्यवहार कैसा होता है, अलग अलग होता है, होता है ना। जैसे कि हम आम का पेड़, आम के पेड़ पर हम पत्थर मारेंगे तो उसके बदले में हमें क्या मिलेगा, आम मिलता है, मिलता है ना। और अगर हम किसी कांटे या झाड़ीदार पेड़ के पास जाते हैं या फिर देखना हम गुलाब के फूल को ही तोड़ने की कोशिश करते हैं तो हमें कांटे चुभते हैं और कांटे चुभने से क्या होता है बच्चों, हमें दर्द होता है, होता है ना। तो बस मनुष्य भी वैसे ही है। अगर हम अपना व्यवहार अच्छा रखेंगे, दूसरों के साथ अच्छे से पेश आएंगे तो सामने वाला भी हम हम पर अच्छा व्यवहार करेगा। ठीक है बच्चों, और इससे क्या हो गया, हमारा ये वाला पाठ आज पूरा होता है। हमारे पाठ का नाम क्या था, Swarthi Danav. क्या था बच्चों ये हमारा पाठ, Swarthi Danav. और मैंने इसे पहले वीडियो में आप लोग को कहानी के माध्यम से इसको समझाया था और अपने दूसरे वीडियो में मैंने इसके सारे प्रश्न उत्तर आप लोग को मौखिक लिखित सब में आप लोग को बताया है। बच्चों, जब मैं, मैं चाहती हूँ कि आप लोग इस वीडियो को देखें, उसके बाद ऐसी ही कॉपी बनाएं, ठीक है, और मैं उसे चेक भी करूँगी। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए आप लोग घर में रहें, स्वस्थ रहें, स्वच्छ रहें। गुड बाय बच्चों।